गुड मॉर्निंग दोस्तों नीव बलोग में आपका स्वागत है आज का वीडियो कुछ खास होगा जोकी घर से रिलेटेड है और खेश से रिलेटेड वीडियो है तो आप वीडियो में जूरे रहे और मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और लाइक क कमेंट कीजिए आज दिखाते हैं अपने घर का हर एक चीज और मा खाना बना रहे हैं इधर बीपिंजी जा रहे हैं तो चलिए दिखाते हैं तो देखिए यह मा खाना बना रही है कर देख उसक्ते रोटी बना रहे है और इधर सब्ची बनके तयार हो चुका है तो मा से बोलते हैं है बोल देने के लिए है बोल दो मा ऍुसक्त देख सकते अपना ओटा से घर है यह यह आप के सामने देख सकते है यही जोपरी का घर है मेरा कि इसी में रात है हां कि अधर देख सकते हैं शोटी आंटी है इसी में खाना बनता है इधा दाल घटा रहा है देख सकते हैं कि तो फाइनाली गाई आपको अपना घर अच्छे तरश दिखा रहे हैं आप देखिए और दूरा पर चलते हैं वो दादी दिख रही है अपना किसानी के लिए एक छोटा सा वाइक है यह मेरे दादी का रूम है इदर देखिए मेरी दादी है कुछ बात कर रही है पोती से यह मुश्कान है हाज बोल दो है अच्छ रही है इस दूर्द चोटा वाई मेरा है उधर दादा जी जा रहा है यह मेरा छोटा सा गाउं है देख सकते इधर बंधा लगा हुआ है आप दो दूर्ड दिखाते है मनिकांजी मूद हो रहे हैं मनिकांजी हाई बोल दीज्ये अलो गाई देख सकते हम दान्तिन कर रहे हैं नाल्टा है है तकी परेलिया है लगता है यह सुच में लगे हुए है क्या सुच में लगे हुए कुछ बता सकते हैं कि दोस्तों साती ब्लॉबर को देखे नोशे वैक देख सकते यह मेरा बाइक है बहुत ही प्यार आशा शुद्धु जी बोल ले हम बरात गये थे भाई का तो इनको डारेक्ट हो गया थे यानी पेट खराब हो गया था ज्यादा कुछ खा लिये थे तो फाइनली दोस्तों हम दिखा चुके घर का हरेक चीज तो मिलते आगले बलोग में तब तक के लिए धन्यवाद और मेरे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लिजिए और सपोर्ट कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए